पिछले पार्ट में हमने ध्वनि और वर्ण के बारे में पढ़ा था। इस पार्ट में हम ध्वनि, ध्वनि के बाद वर्ण, वर्ण के बाद क्या आता है, शब्द। तो इस पार्ट में हम शब्द के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए जानते हैं कि शब्द क्या होता है। यदि हम शब्द की परिभाषा की बात करें तो वर्ण एवं ध्वनियों के समूह को व्याकरण की भाषा में शब्द कहा जाता है। तो ये तो हो गया शब्द के बारे में। आइए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल के ज़रिए हम आसानी से समझते हैं। जैसे कि हम शब्द के बारे में बात करते हैं तो क्या एक अक्षर से शब्द बन सकता है? तो जी हाँ, जैसे कि ना, ना का अर्थ होता है नहीं और वा, वा का अर्थ होता है और। तो इस तरीके से ये तो हो गए एक अक्षर वाले शब्द। अब हम बात करते हैं एक या एक से अधिक अक्षर वाले शब्दों के बारे में। तो एक या एक से अधिक अक्षर वाले शब्दों में आते हैं जैसे कि हमारा हो गया विद्यालय, कमल। तो ये एक से अधिक अक्षर वाले शब्द कहलाते हैं। अब हम बात करते हैं कि शब्द भेद कितने प्रकार के होते हैं। तो आइए देखते हैं शब्द भेद कितने प्रकार के होते हैं। व्याकरण में शब्दों को चार भागों में बांटा गया है। तो ये चार भाग हैं। पहला नंबर पर है व्युत्पत्ति अर्थात बनावट के आधार पर शब्द। दूसरा नंबर पर है उत्पत्ति के आधार पर शब्द। तीसरा नंबर पर है प्रयोग के आधार पर शब्द और चौथा नंबर पर है अर्थ की दृष्टि से शब्द। तो शब्द को इस तरीके से चार भागों में बांटा गया है। आइए इन चार भागों के बारे में थोड़ा डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले बात करें व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द यानी कि बनावट के आधार पर शब्द की, तो ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है रूढ़ शब्द, दूसरा प्रकार है यौगिक शब्द और तीसरा प्रकार है योगरूढ़ शब्द। इसके बारे में हम डिटेल से बाद में जानेंगे। उसके पहले हम दूसरे प्रकार के शब्द के बारे में देखते हैं। तो दूसरा प्रकार का शब्द होता है उत्पत्ति के आधार पर शब्द। इन्हें चार भागों में बांटा गया है। पहला है तत्सम, दूसरा है तद्भव, तीसरा है देशज शब्द और चौथा है विदेशज शब्द। तो इस प्रकार से इन्हें चार भागों में बांटा गया है। इनके भी बारे में हम डिटेल से बाद में पढ़ेंगे। आइए अब हम शब्द के तीसरे प्रकार को देखते हैं। शब्द का तीसरा प्रकार होता है प्रयोग के आधार पर शब्द। इन्हें आठ भागों में बांटा गया है। तो आइए हम इन आठों भागों के बारे में देखते हैं। तो पहला नंबर पे है संज्ञा, दूसरा नंबर पे है सर्वनाम, उसके बाद है क्रिया, उसके बाद है विशेषण, उसके बाद है क्रिया विशेषण, फिर है संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक और समुच्चय बोधक। इस प्रकार से इन्हें आठ भागों में बांटा गया है। लेकिन इन आठ भागों को भी विकार की दृष्टि से दो भागों में बांटा गया है, जिन्हें कहा जाता है विकारी शब्द और अविकारी शब्द। इनके भी बारे में हम डिटेल से बाद में पढ़ेंगे। आइए देखते हैं शब्द के चौथे प्रकार के बारे में। तो शब्द का चौथा प्रकार होता है अर्थ की दृष्टि से शब्द।
ये दो प्रकार के होते हैं, पहला सार्थक शब्द, दूसरा निरर्थक शब्द। तो आइए इनके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि आगे इन्हीं के जरिए हम शब्द को अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये शब्द का चौथा प्रकार था। तो सार्थक शब्द किसे कहते हैं? ऐसा शब्द जिससे कोई अर्थ निकले उसे सार्थक शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए रोटी, मकान, पानी, डंडा, शेर आदि। तो ये सब सार्थक शब्द हो गए। अब हम बात करते हैं निरर्थक शब्द के बारे में। तो निरर्थक शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं होता उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं, जैसे कि रोटी वोटी, पानी वानी, डंडा वंडा। तो रोटी वोटी में जो वोटी है वो निरर्थक शब्द है, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं होता। पानी वानी में वानी निरर्थक शब्द है, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं होता। डंडा वंडा में इसमें भी ये निरर्थक शब्द है, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं होता। तो ये तो थे हमारे शब्द भेद। यदि आपने अभी तक जो कुछ भी पढ़ा है, यदि इसको आप लिखित रूप में या फिर वेबसाइट में देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, वहां जा कर के आप इसको वेबसाइट से डायरेक्ट पढ़ सकते हैं। यदि आप इसका PDF फॉर्मेट चाहते हैं तो उसको भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हम आपको संपूर्ण हिंदी व्याकरण बताने जा रहे हैं। यदि आप पूरा हिंदी व्याकरण सीखना चाहते हैं तो हमारे सारे वीडियोस को पार्ट वाइज देखते जाइए। हम डिटेल से क्रम से शुरुआत से लेकर के आखिरी तक आपको हिंदी ग्रामर सिखाने जा रहे हैं। तो हिंदी व्याकरण हम शुरुआत से लेकर के अंतिम तक पार्ट वाइज आपको स्टेप के साथ सिखाते जा रहे हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और सीखते रहिए हिंदी व्याकरण।